Welcome friends, Self Adhyan पर जीएसटी प्रैक्टिकल सेशन में आज हम थोड़ा सा बेसिक कंसेप्ट क्लियर कर लेते हैं, क्योंकि प्रैक्टिकल करने से पहले पहले हम ड्यू डेट के बारे में, GST Challan और रिटर्न्स के बारे में समझ लेते हैं। नॉर्मली अगर हम जीएसटी नॉर्मल डीलर के लिए भर रहे हैं या कंपोजिशन डीलर के लिए, तो क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, क्या-क्या प्रोसीजर है, वही चीज़ हम आज की बेसिक क्लास में डिस्कस करेंगे। और ये वीडियो उनके लिए है जिन्हें जीएसटी का बेसिक आता है। जिन्हें जीएसटी का बेसिक नहीं आता, पहले वो मेरा वीडियो वन से वॉच करें, जिसमें मैंने पूरा कंसेप्ट बताया है कैसे कैलकुलेशन होगी, उसके बाद ही आगे का प्रोसीजर उनको समझ आएगा। तो आइए देखते हैं जीएसटी प्रैक्टिकल में सबसे पहले GST Challan और जीएसटी रिटर्न। एक तरफ आप देखेंगे GST Challan, जिसमें है it is a form of tax, ये हमें हर महीने फिल करना ही होता है, लेकिन उस केस में जब हमारा टैक्स हमारा निकलता हो, यानी कि हमारा जीएसटी पेबल निकलता हो, उस केस में ही हमें GST Challan फिल करना होता है। अगर हमारा इनपुट क्रेडिट है उस केस में हमें GST Challan भरना जरूरी नहीं है। इसके लिए हमें जीएसटी पीएमटी 06 फॉर्म को भरना पड़ता है। और अगर हम बात करें रिटर्न भरने से पहले हमें GST Challan भरना होता है, यानी कि गवर्नमेंट कहती है कि पहले आप अपना टैक्स पे करें, उसके बाद अपनी Return File करें। तो GST Challan हमें मंथली भरना होगा। किस केस में? जब हमारा जीएसटी पेबल निकल के आता हो। सपोज हमने एक मंथ में हज़ार रुपये का टैक्स रिसीव करा है और हमारा पहले से ही जीएसटी पेबल गवर्नमेंट का हमने इनपुट जो ले रखा है वो दो हज़ार का है, तो उस केस में हमारा इनपुट क्रेडिट निकल के आएगा, हमें GST Challan नहीं भरना। अब आते हैं जीएसटी रिटर्न पर। जीएसटी रिटर्न में हमें पूरा की पूरा डिटेल बताना पड़ता है। It consist detail of tax, हमारा कितना सेल हुआ है, कितना परचेज है, कितना रिटर्न्स है, अब वो हमें बताना होता है। जीएसटी रिटर्न्स GST Challan के बाद भरना होता है और ये मंथली या क्वार्टरली दोनों बेसिस पे हो सकता है। जीएसटी रिटर्न हम कैसे कैसे फिल करेंगे वो हम अगली स्लाइड पे देखेंगे। बस यहाँ पर हमने ये क्या सीखा कि हम अगर जीएसटी रिटर्न भरना चाहते हैं तो वो हमें बाद में भरना है, पहले हमें चालान भरना है। और ये तीनों केसेस में हमें करना होता है, चाहे जीएसटी पेबल हो, इनपुट क्रेडिट हो या निल रिटर्न हो, कोई सा भी केस है हमें GST Return File करनी होती है। There are different GST returns, जैसा कि GSTR 3B, GSTR 1, GSTR 9 annual return हो सकती है, वो आगे हम डिस्कस करेंगे। आइए देखते हैं नॉर्मल डीलर और कंपोजिशन डीलर। नॉर्मली अगर हमने जीएसटी Registered कराया है एज अ नॉर्मल डीलर तो हम कोई भी सेल इंटर स्टेट कर सकते हैं। पहले अगर देखें जीएसटी पेबल, इसमें क्या केस होता है, आउटपुट माइनस इनपुट, जितना हमने बेचा है उसका टैक्स और जितना हम पे आया है उतना टैक्स, ये घटाने के बाद अगर हमारा बैलेंस आता है वो जीएसटी पेबल।
हमें चलान के रूप में भरना होता है, जैसा कि हमने पिछली स्लाइड में देखा। There are some returns monthly GSTR 3B और सम रिटर्न्स क्वार्टरली जैसे GSTR 1, ये दोनों केस में हो सकती है। एनुअल रिटर्न फॉर्म 9 हमें भरना होता है और अगर यहाँ पर ऑडिट केस होता है इस फर्म में, नॉर्मल डीलर केस में, तो फॉर्म 9 सी भरा जाता है, वो ऑडिट के केस में होता है जो सीए से सीए के द्वारा भरा जाता है। और जैसा कि हमने देखा कि जीएसटी अगर हम भर रहे हैं नॉर्मल के केस में, तो नॉर्मल डीलर दोनों तरीके से सेल कर सकता है, लोकल भी और इंटर स्टेट भी। हायर रेट इसमें 3%, 5%, 12, 18 और 28 होता है और ये सभी स्कीम हर बिजनेस के लिए अवेलेबल रहती है। लेकिन अगर हम बात करें कॉम्पोजिशन डीलर की, तो जीएसटी पेबल इसमें आउटपुट जीएसटी ही रहता है, यानी कि जितना हमने सेल करा है, जितना टैक्स रिसीव हुआ है, वही हमारा जीएसटी पेबल होता है। यहाँ पर क्वार्टरली रिटर्न्स नहीं होती, यहाँ पर हमें फॉर्म भरना होता है C M P zero eight quarterly, साथ ही साथ एनुअल जीएसटी 4 भरना होता है और एनुअल रिटर्न भरना होता है फॉर्म 9 ए। यहाँ पर composition dealer inter state sale नहीं कर सकते, ओनली उनको परमिशन होती है इंट्रा स्टेट सेल करने ही की। तो यहाँ पर can sell only intra state है, आ, यहाँ पर हमारा मिस्टेक है, यहाँ पर इंट्रा स्टेट सेल कर सकते हैं, यानी कि लोकल सेल कर सकते हैं, बाहर सेल नहीं कर सकते। और इसमें लोअर रेट 1% होता है ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर के लिए, रेस्टोरेंट के लिए 5% होता है और जो सर्विस प्रोवाइडर है उनके लिए हायर रेट 6% यहाँ पर अवेलेबल रहता है। यहाँ पर ये स्कीम उन्हीं बिजनेस के लिए दी जाती है जिनका टर्नओवर 1.5 करोड़ तक है और 75 लाख की लिमिट है नॉर्दर्न ईस्टर्न स्टेट्स के लिए और उत्तराखंड के लिए। नॉर्मल डीलर जिसके लिए करंटली 2 Return File करना होता है, जो रेगुलर डीलर है, एक तो उनको GSTR 1 और GSTR 3B ये रिटर्न उनको फाइल करना है, साथ ही साथ उनको एनुअल Return File करना होगा। यहाँ पर GSTR 1 के अंदर क्या होता है कि हम जितनी भी बिल वाइज डिटेल बनाते हैं, जितनी भी सेल्स इनवॉइस हमारी होती हैं डिफरेंट तरीके की, चाहे वो हमने बिजनेस टू बिजनेस की हो या बिजनेस टू कंज्यूमर की हो, एक्सपोर्ट की हो या उनमें रिटर्न की एंट्रीज हो, चाहे सेल रिटर्न या परचेज रिटर्न जो हमने इशू करा हो, उन सभी का जो रिकॉर्ड होता है वो GSTR 1 में होता है और ये हमें हर महीने यहाँ पे फाइल करनी होती है। और ये दोनों केसेस में हो सकता है, क्वार्टरली अगर आप कर रहे हैं तो क्वार्टरली GSTR 1 file करेंगे, अदरवाइज अगर आपका टर्नओवर ज़्यादा है 1.5 करोड़ से तो आप यहाँ पर मंथली फाइल करेंगे।
उसके बाद GSTR 1 हमें जब फाइल करनी है, जैसे कि मैंने आपको बताया मंथली या क्वार्टरली, तो वो कब करनी है। टर्नओवर अगर हमारा डेढ़ करोड़ से ज़्यादा का है तो हमें मंथली GSTR 1 file करनी है, जिसकी ड्यू डेट है eleventh of the next month. जैसे अब नवंबर चल रहा है तो इसकी ड्यू डेट होगी अगले महीने की 11 तारीख। और अगर टर्नओवर हमारा डेढ़ करोड़ तक ही है तो हमारे पास चॉइस है, हम मंथली या क्वार्टरली दोनों रिटर्न ले सकते हैं। मंथली अगर होता है तो वही सेम रहेगा eleventh of the next month. And अगर क्वार्टरली होता है, जैसे GSTR 1 का ड्यू डेट जो कि क्वार्टरली में अक्टूबर से दिसंबर है, तो वहाँ पर थर्टी फर्स्ट डे का यानी कि वन मंथ का हमें टाइम मिलता है और हमें जो Return File करना होता है वो अगले महीने की 31 तारीख को करना होता है। लेकिन इसमें कुछ अमेंडमेंट आया है, वो अभी हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। GSTR 1 ड्यू डेट जैसा कि मैंने अभी आपको बताया फाइनेंशियल ईयर 2020 और 21 के लिए क्वार्टरली स्कीम अगर हमारी है तो पहले क्या होता था, हमें वन मंथ का टाइम मिलता था। जैसे अप्रैल से जून का अगर हमारा है तो हमें 31 जुलाई, जुलाई से सितंबर है तो हमें 31 अक्टूबर, वहाँ पे हमें वन मंथ का टाइम मिलता था फ्रॉम एंड ऑफ क्वार्टर। लेकिन अब क्या है, अब हमें थर्टी डे का ही, थर्टीन डेज का ही टाइम मिलता है एंड ऑफ क्वार्टर। सपोज अक्टूबर से दिसंबर तक है तो हमारा 13 जनवरी तक हमें Return File करना है और जनवरी से मार्च का है तो 13 अप्रैल तक का हमें अब फाइल करना होगा आने वाले क्वार्टर में। ये क्वार्टरली स्कीम के लिए है, उनके लिए जिनका जो अमाउंट है वो अप टू 1.5 करोड़ है और जिनका अमाउंट 1.5 करोड़ से ज़्यादा है उनको मंथली स्कीम में सेम है eleventh of the next month, वहाँ पर कुछ चेंजेस नहीं है। तो यही चीज़ मैंने आपको बताया था कि जो new amendment आया है अप टू फाइव, वन पॉइंट फाइव करोड़, जो कि नॉर्मल डीलर है जिनका बिजनेस डेढ़ करोड़ तक ही है, वहाँ पर अब उन्हें 31 दिन का टाइम नहीं है, मतलब वन मंथ का टाइम नहीं है, उनको अब 13 दिन का ही टाइम मिलेगा। पहले जो हमें होता था कि चूज़ कर लेते थे कि अगर हमारा इनकम 1.5 करोड़ तक है तो हम क्वार्टरली या मंथली में से कुछ भी फाइल कर लेते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। 1 अक्टूबर 2020 से जो नया अमेंडमेंट आया है उसमें अगर आपकी इनकम डेढ़ करोड़ तक है तो आपको सिर्फ क्वार्टरली ही Return File करना होगा GSTR 1 का, जिसकी 13 दिन का आपको टाइम मिलेगा। साथ ही साथ आपकी जो GSTR 1 अब आप नहीं भर सकते मंथली केसेस पर अगर आपका टर्नओवर डेढ़ करोड़ तक का है। तो यहाँ तक हमने सीखा। अब आगे चलते अगली जो हमारी रिटर्न है GSTR 1 तो हमने देख लिया, GSTR 3B जिसमें हमारी समरी होती है सेल की, परचेज की, हमारे आउटपुट और इनपुट टैक्स की, और हमारा जितना भी जीएसटी अमाउंट हमें पे करना है मंथ का, उन सभी की GSTR 3B में डिटेल्स होती है और ये हमें हर महीने ही फाइल करना होता है। इसमें टर्नओवर को कोई मैटर नहीं है।
GSTR 3B की जो फाइल करने की ड्यू डेट है, अगर टर्नओवर हमारा 5 करोड़ से ज़्यादा है तो हमें 20वीं तारीख को अगले महीने की उसका फाइल करना होगा GSTR 3B का। और एग्जाम्पल के लिए नवंबर 2020 अगर हमारा मंथ है तो उसकी जो ड्यू डेट होगी फाइल करने की वो अगले महीने की 20 दिसंबर तारीख होगी। और अगर टर्नओवर 5 करोड़ तक का है तो उसका जो डेट है वो 22 और 24 है। 22 तारीख central west and south India state के लिए है और 24 तारीख है north and east India state के लिए। नॉर्मली 5 करोड़ से ज़्यादा का अगर बिजनेस है तो उसमें हमें हर महीने की 20 तारीख को ही, अगले महीने का जो हमारा मंथ है उसकी 20 तारीख को ही हमें GSTR 3B file करना होगा। अब बात करते हैं एनुअल रिटर्न की। जैसा हमने देखा नॉर्मल डीलर के अंदर हमें GSTR 1 और GSTR 3 भी return file करना होता है, साथ ही साथ हमें एनुअल रिटर्न भी फाइल करना होता है। एनुअल रिटर्न में हमें जब इसको फाइल करना है जब हमारी profit and loss and balance sheet यानी कि पूरी की पूरी बुक ऑफ अकाउंट फाइनलाइज हो गई हो। नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर जो हमारा होगा उसकी 31 दिसंबर तारीख को हमें एनुअल रिटर्न को फाइल करना होता है। जैसे कि यहाँ पर हम देखें 2 करोड़ तक का अगर टर्नओवर है तो उनके लिए कंपलसरी नहीं है कि वो एनुअल Return File करें, अब भर भी सकते हैं नहीं भी, ऐसा कुछ कंपलसरी नहीं है। लेकिन अगर टर्नओवर 2 करोड़ से ज़्यादा का है तो फिर हमें एनुअल रिटर्न को फाइल करना होता है। जैसे पिछला फाइनेंशियल ईयर अगर देखें 2018-19 का, तो उसकी ड्यू डेट थी 31 दिसंबर 2019। अब जो हमारा फाइनेंशियल ईयर पिछला है 19-20 का, उसका इसी साल 31 दिसंबर 2020 को एनुअल Return File होना है। अब ये डिफरेंट हो सकता है, अगर कोरोना का इस पे इफेक्ट हो तो ये डेट आगे एक्सटेंड हो सकती है, लेकिन अभी कोई डेट एक्सटेंड नहीं हुई है। इसको 31 दिसंबर तक ही फाइल करने का अभी नोटिस है। एंड एनुअल रिटर्न में हमें GSTR 9C form भी फिल करना होता है अगर बिजनेस इनकम 5 करोड़ से ज़्यादा है। पहले ये 2 करोड़ थी लेकिन इसको एक्सटेंड कर दिया गया है 5 करोड़ तक और अभी तक इसमें कोई चेंजेस नहीं आया है। तो इस फाइनेंशियल ईयर में भी जिनका बिजनेस इनकम 5 करोड़ से ज़्यादा का है उनको 9C file करना होगा। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। जैसा कि आपको बताया कि हमारा आउटपुट में से इनपुट घटाने पर जो टैक्स पेबल आता है, अगर आउटपुट ज़्यादा है उस केस में तो जीएसटी पेबल होता है और अगर इनपुट ज़्यादा होता है तो उस केस में जीएसटी क्रेडिट होता है। जीएसटी क्रेडिट पर हमें चालान फिल नहीं करना होता, लेकिन अगर हमारा जीएसटी पेबल है तो उस केस में हमें चालान भरना होता है। यहाँ पर आउटपुट के लिए यानी कि सेल के लिए हम GSTR 1 file करते हैं और इनपुट के लिए हमारा जो रिपोर्ट होता है वो G S T R two होता है, लेकिन ये हम फाइल नहीं करते। बेसिकली ये प्रोसेस था G S T R two का और G S T R three जो कि G S T पेबल का हमें रिपोर्ट लगाना होता था। लेकिन यहाँ पर G S T R one तो हमें फाइल करना होता है, G S T R two और G S T R three की जगह जो आया है return file करने के लिए प्रोसेस वो है G S T R three B का। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट डीलर की तरफ जो है कंपोजिशन डीलर। इससे पहले हमने सीख लिया नॉर्मल डीलर और जीएसटी का पूरा कैलकुलेशन का प्रोसेस हम बेसिक जीएसटी में सीख चुके हैं। कंपोजिशन डीलर को भी हमने वहाँ पे डिस्कस करा था कि कैसे हम कैलकुलेशन करते हैं इनवॉइसेस की, जीएसटीआर की अगर हम नॉर्मल और कंपोजिशन में कंपेयर करें, वो सारे प्रोसेस को हम बेसिक ट्यूटोरियल में ऑलरेडी सीख चुके हैं। यहाँ बस मैं आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ कि हम जब ऑनलाइन फाइल करेंगे उससे पहले हमको क्या थोड़ा नॉलेज होना चाहिए, क्या डेट्स वगैरह का हमें नॉलेज होना चाहिए, वो सारी चीज़ें हमने डिस्कस की। कंपोजिशन डीलर जो कि G S T R four हमें return file करना होता है, जिसकी ड्यू डेट होती है 18 तारीख। नॉर्मली अगर बात करें 2017-18 और 18-19 फाइनेंशियल ईयर की, तो वहाँ पर हमें जो रिटर्न थी वो क्वार्टरली फाइल करनी होती थी। 2017-18 और 18-19 के फाइनेंशियल ईयर में हम हर क्वार्टरली में नेक्स्ट क्वार्टर के अंदर 18 तारीख को G S T R four return file करते थे। लेकिन अब 2018-19 से और उसके बाद से जो G S T R four returns है उसे सिर्फ एनुअली मोड के लिए ही रखा गया है। उसके कंपैरिजन में एक छोटा सा चालान C M P zero eight हमें फाइल करना होता है क्वार्टरली, सेम एज जो डेट है हमारे G S T R four return की पहले 18 तारीख, वो हमें अब C M P zero eight form file करना होता है। और एनुअली एक रिटर्न हमें फाइल करनी होती है G S T R four return composition dealer की। तो ये था एक छोटा सा प्रोसेस जिसमें हमने ओवरऑल एक थोड़ा सा बेसिक कंसेप्ट को सीखा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम प्रैक्टिकली ऑनलाइन सीखेंगे कि कैसे हम फाइल करेंगे रिटर्न्स को। Thanks for watching, bye bye.